नमस्कार दोस्तों, हमारे भारत में तीज त्योहार छोटे बड़े मौके या फिर कोई भी खुशी का अउसर हो, तो सबसे पहले बाटी जाती है मिठाई और घर में भी आती हो, लेकिन वो ही मिठाई हमारे खुद के हाथों से बनी दुए हो, बिल्कुल हाईजी निकली और बहुत ही ज्यादा स्वादिश, बिल्कुल मार्केट जैसी, तो कैसा रहे? आज हम में बनाएंगे एक ऐसी ही मिठाई, जो सबसे ज्यादा लोग प्रिये हैं, आज हम बनाएंगे जोस्तों, बराकी हलवा, बहुत आसान तरीके से, और बिल्कुल बाजह लग दिता है, पैस आएंगे बनाना शुब करते हैं, सबसे पहले दोस्तों मैंने ले लिया है एक कटोरी पांट, जो मार्केट में बहुत भी आसान से ले जाता हो, और दोस्तों मेजर मैने के लिए मैने एक कटोरी लेनी है, आप अपने घर में जो भी कप, कटोरी जिसका भी साइज लो, तो ह हमें इसी साइज से लेनी है, तो सबसे पहले तो ये ले लिया एक कटोरी में, मैंने पांट, अब दोस्तों मैंने ले ली वो एक पती ली, उसमें सबसे पहले तो हमने ये जो पांट लोर लेकर रखा है, वो डाल देंगे, और उसके बाद दोस्तों ये जो हमने कटोरी ली कि वहीं भरकर दो हमको इसमें पानी डाल देना है ये एक और ये दो दो कटोरी पानी डालने के बाद दोस्तों आग हमें चम्मच की मदद से इसको बिल्कुल लंप्ष्प्री बना देना है बिल्कुल गठा ना रहे वैसे कॉंट्लोर जो है वो पानी में बहुत आसानी से है तो नो ये वईनची क कटोरी लेसे के लिए एक ट्राटोर बागे दोस्तों आप जिस कटोरी से मैं आपी थी वहीं पूरी एकुटके वां यहां पे डाल दाल के बाद पानी दो चीनी और पानी के घोल को अब मैंने दूस्तों मीडियम ख्लेम पर गैस पर गरम होने के लिए रख दिया है फिल्हाल हम अब जब तक चीनी नहीं पिगल जाती उतना वेट कर लेते हैं सिर्क दो मिनिट जितना ही समय लगा है और हमारी चीनी जो है वो बिल्कुल अच्छी तरह से पिगल चुकी है बस इस वक्त अब हमने जो पॉन्ट फ्लोर का घोल बना कर रखा था उसको सारा हम इसमें डाल देंगे मीडियम फ्लेम पर इसको लगातार चलता आगते रहेंगे थोड़ी देर में ये हॉले हॉले गाढ़ा होने लग जाएगा लगातार चलाते हुए मिश्रण जो है सिर्फ दो से तीन मिनिट के अंदर ही गाढ़ा होने की शुरुवात हो चुकी है जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें बबल्स बनने लग गए हैं और ये गाढ़ा भी हो चुका है अभी इसको चलाते रहें जब तक कि ये ट्रांस्परेंट दिखने ना लग जैसे कि आप देख रहे हैं मिश्रा जो है वो ट्रांस्परेंट होने लग चुका है एक आप मिनिट तक इसको ऐसे ही चलाते रहेंगे और पोड़ा सा इसको हम और पकने देंगे मिश्रा हमारा टोटली ट्रांसफरेंट हो चुका है जैसे कि आप देख रहे हैं अब इस वक्त हम डालेंगे इसमें एक चमच भरके देशी गी और एक बार फिर से इसको चला लेंगे जब तक कि ये मिश्रान घी को सारा सोक नहीं लेता हमने जो घी डाला था वो मिश्रान ने सोक लिया है तो अब एक बार फिर से एक बड़ा चमच भरके देशी घी डालेंगे दोस्तों अगर आपका छोटा चमच है तो दो डाल दीजिए मेरा ये चमच बड़ा है तो मैं ये एक भी डाल रही हूँ एक बार फिर से चला लेंगे जब तक कि फिर से ये मिश्रण घी को सोख नहीं लेता दूसरी बार भी घी जो है वो मिश्रण में समा चुका है अब दूसरी बार एक बार फिर से एक बड़ा चमर भरके मैंने डाल दिया है और एक बार फिर से इसको लगातार चला लेंगे ताकि घी जो है वो फिर से इस मिश्रण में ही समा ले घी जो था हो मिश्रण में सारा अच्छी तरह से मिल चुका है अब इस वक्त दोस्तो हम डालेंगे यहाँ पर एक छोटी घटोरी घरकर बैलनसेर आप अपनी पसंद का काजू या बादम की कत्रम भी डाल सकते हैं लेकिन लोस्तली मार्केट में जो मिलता है उसमें मैलन सीर्ट ही होते हैं तो मैंने भी इसमें मैलन सीर्ट ही डालेंगे उसके सीवा हम डालेंगे यहाँ पर आधा चमच जितना फूर कलर मैंने ग्रीन कलर डाला है आप दोस्त ओरेंज या फिर रैड या यलो भी डाल सकते हैं लेकिन ग्रीन कलर जो है वो कराची हलवा में सबसे ज्यादा देखने मिलता है तो मैंने वही डाला है उसके सिवा डाल देंगे हम एक चमच जीतना इलाइची के कुपे हुए तानों का पावडर और अब सभी सामगरी को चमच की मदग से मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि इलाइची और हमारा ये ग्रीन कलर अच्छी तरह से प्रॉपरली पूरे में मिक् हो जाए सब कुछ बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है दोस्तों और जैसे के आप देख रहे हैं ये पूरा मिशन जो है वो पैन से छूट चुका है और जैली की तरह ये बिल्कुल हो चुका है बस इस वर्त हमको प्लेम जो है वो आफ कर देंगे अब मैंने लेगी है उसको एक ठाली और उसमें मैं डाल दे रही हूं पोडा साखी अगर आपके पास स्कुएर बर्तन है कोई या फिर केक्स का घीम है तो आप भो भी ले सकते हैं लेकिन मेरे पास नहीं है तो मैंने ठाली ले लिए है अगर आपके पास भी नुखी है तो आप भी इसी तरह से ठाली ले लीजिए उसमें लगा देंगे हमखी और ग्रीस कर लेंगे पूरी ठाली को अच्छी तरह से जैसे कि ठाली जो है वो ग्रीस हो जाएगी तो हमने ये जो मिशन बना के रखा था वो सारा ही हम इसमें डाल देंगी और पूरी ठाली में पूरी बिच गया है सब जगा अब अंत्में दोस्तों इसके उपर मैं श्प्रैड कर रही हूं बादाम की कत्रन आप अपने पसंद का कोई भी ड्राइफ्रूट यहां पर गार्निशन के लिए यूज़ कर सकते हैं सब कुछ अच्छे से एक समान धर जगा पर बिचाने के बादो में आब हम इसको पूरी तरह से थंडा होने के लिए छोड़ देंगी दोस्तों इस तरह से आप काजू भी इसमें लगा सकते हैं आप अपनी मत्री से जो चाहे वो गार्निशन इसमें कड़ सकते हैं फिल्हाल अब इस खाली को हम पूरी तरह से रूम टेंपरेचर आने कलग ठंडा होने के लिए छोड़ देंगी रूम टेंपरेचर तक हमारा कानाची हलवा जो है वो बिकुल अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है अब हम चाकू के मदद से दोस्तो अपने मन पसंद आकार के टुकड़े इससे हम कट कर लेंगे नॉर्मल इसके चौरस टुकड़े होते हैं तो मैं भी इसको चौरस आकार में ही काट रही हूँ करांची हलवा हमारा दोस्तों बिल्कुल अच्छी तरह से कट कर तैयार हो गया है दिखने में बिल्कुल वैसा ही जैसा मार्केट में होता है इसमें आपको कोई कमी नजर नहीं आएगी सॉफ्ट और स्पॉंजी भी वैसा ही जैसा हम मार्केट से लाते हcriptions तब होता है डिलिश्यस टेस्ट वाली हमारी जो ये आप देख रहे हैं मिठाई बनकर बिल्कुल रैडी हो चुगी है दोस्तों दिखने में बिल्कुल मार्केट जैसी स्वाध भी वैसा सस्ते में और बहुत अच्छे तरीके से बनी हुई और हाँ किसी को भी खिलाओ तो प्रोसा नहीं करेगा एक बार में अगर आप नहीं बताएंगे के आपने खुट बनने ऐसी पटाहट बनने वाली रैसिपी दोस्तों कई दिनों तला खराब नहीं होती है और इसका टेस्ट जो है वो भी प्रॉपर्ली में टैक रहता है बस दोस्तों आपको मेरी जो रैसिपी है वो बसात आई होगी जोहरों के दिन चल रहे हैं खुद भी बनाईए खुद भी खाईए और उको भी खिलाईए और हां मेरे चैनल को लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलिए शुक्रिया